नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस सीरीज़ में जिसको हम कहते हैं I am that. ये संस्कृत का एक मंत्र था जिसको इंग्लिश में नाम दिया गया है किताब का I am that. उसको संस्कृत में क्या मंत्र रहा होगा? अहम ब्रह्मास्मि, मैं ब्रह्म हूँ, मैं ही ईश्वर हूँ। लेकिन यहाँ पर बहुत इनडायरेक्ट तरीके से कहा गया है। इसमें एक स्पिरिचुअल टीचर हैं श्री निसर्गदत्त महाराज, उनसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, बड़े सिंपल सिंपल से क्वेश्चंस, जैसे आप लोग हम लोग उनके पास जाएं और कुछ साल तक प्रैक्टिस करने के बाद। तो ये मैं चाहता हूँ ये पूरी की पूरी सीरीज़ हम लोग, मैंने कुछ कुछ वीडियोस इसके बनाए थे पिछले साल या शायद उससे पहले, मैं इसको पूरा कवर करना चाहता हूँ हमारे उस पे चैनल पे। सबसे पहला क्वेश्चन है, is it a matter of daily experience that on waking up the world suddenly appears, where does it come from? Question को पहले समझते हैं यार। Is it the matter of daily experience that on waking up the world suddenly appears, where does it come from? सवाल सुनने में बहुत ही कॉमन सा लग रहा है। ये आदमी पूछ रहा है कि क्या ये रोज़ का एक्सपीरियंस है? हम रोज़ जब सुबह सुबह जगते हैं तो दुनिया हमारे सामने एकदम अपीयर हो जाती है। देखिए, ऐसा क्वेश्चन है जो कि हम लोग नहीं मानेंगे कि क्वेश्चन है। हम लोग कभी नहीं पूछेंगे where does the world come from, ये दुनिया कहाँ से आती है। ये निसर्गदत्त की स्पिरिचुअल प्रैक्टिस से रिलेटेड है, क्योंकि ये कहा करते थे दुनिया है नहीं, जब तुम सुबह उठते हो तब दुनिया को पैदा करते हो अपने साथ, दुनिया तुम्हारे अंदर ही है। ये मेरे लिए अजीब था। अच्छा, एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ मैं। किसी दिन आप परेशान हैं, किसी बात से परेशान हैं, तो आपके लिए दुनिया कैसी होगी?
गुस्से वाली।
ख़राब दुनिया होगी। तो ख़राब दुनिया किसने बनाई? इसके मुंह में छाला है, बहुत टेस्टी खाना बना है, तो खाना कैसा है? तीखा है। निसर्गदत्त कहते हैं, महाराज कहते हैं, before anything can come into being there must be somebody to whom it comes. ये थोड़ा मुश्किल है। इससे पहले कि कोई चीज़ आए, before anything can come into being, कोई चीज़ प्रकट हो, आपके सामने कोई चीज़ प्रकट हो रही है, इससे पहले कि कोई चीज़ प्रकट हो, there must be somebody to whom it comes. कोई होना चाहिए जिसको प्रकट होगा। हम जब सपना देखते हैं तो सपने में चीज़ें हमको दिखती हैं, वो दिखती किसको है? कोई है उसी को तो दिखती हैं। फिजिकल वर्ल्ड के बारे में बोल रहे हैं। इससे पहले कि कोई चीज़ दुनिया तुम्हारे सामने आए, प्रकट हो, तुम्हारे तो कोई होना चाहिए जिसको प्रकट हो। All appearance and disappearance presupposes a change against some changeless background. ये है इनका हथौड़ा, सौ सुनार की एक लोहार की। ऑल अपीयरेंस एंड डिसअपियरेंस, हर चीज़ जो दिखती है और चली जाती है, दिखती है और चली जाती है, presupposes a change against some changeless background. उसमें दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक जो चीज़ बदल रही है और एक बैकग्राउंड जो बदलती नहीं है। बैकग्राउंड किसको बोल रहे हैं पता है? हमें। हम अपने चेहरे को देखते हैं, कभी खुश कभी दुखी, कभी सुंदर कभी बदसूरत, कभी जवान कभी बूढ़े। लेकिन इस चेंज को हम परसीव कैसे कर पाते हैं, इसको अप्रिशिएट कैसे कर पाते हैं? क्योंकि हमारे ही अंदर में एक चेंजलेस सेल्फ है। अगर वो चेंजलेस सेल्फ ना होता तो ये मेमोरी इकट्ठी नहीं होती उस पर। अगर चेंजलेस सेल्फ नहीं होता तो हम रोज़ अपने शीशे में अपनी शक्ल को देखते और कल का याद नहीं रहता, भूल जाता। एक चेंजलेस सेल्फ है, जैसे ऐसे समझो एक बड़ा सा सफ़ेद रंग का वाइट बोर्ड है, उस पर आपने कुछ लिखा, फिर मिटा दिया, कुछ और लिखा, फिर मिटा दिया, कुछ और लिखा। तो वाइट बैकग्राउंड पे आप सब चीज़ें लिख सकते हो। ऐसे इस दुनिया में चेंज एक तरह का लिखना है, होना है। वो चीज़ तभी हो सकती है जब आपके अंदर में क्या है, कोई ऐसी चीज़ है जो चेंजलेस है।
चेंज हो सकता चेंजलेस है।
ये जो बॉडी है, बीमारी है, मरना है, जीना है, ये सब चेंज है। और निसर्गदत्त कह रहे हैं चेंज को महसूस करने के लिए तुम्हारे अंदर क्या होना चाहिए? चेंजलेस, जिसको हम लोग प्योर अवेयरनेस कह रहे हैं, जिसको हम ध्यान करके पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, कभी भरोसा ही नहीं होता कि है भी वो। चूँकि भरोसा नहीं होता इसलिए ध्यान करने का मन ही नहीं करता। अगर इस बात से भी ये लॉजिक हमारे दिमाग को पकड़ में आ जाए कि ठीक है, मैं अभी अमीर हूँ फिर मैं गरीब हूँ, मैं अभी दुखी हूँ फिर मैं खुश हूँ, ये चेंज हो रहा है, इसके बैकग्राउंड में कोई चेंजलेस चीज़ है क्या? कह रहे हैं अगर चेंजलेस नहीं है तो आप चेंज को देख नहीं पाओगे। एक छोटी सी एग्जांपल दूँ तो शायद आपको समझ में आ जाए। समुंदर में बहुत मुश्किल है रास्ता खोजना, बहुत मुश्किल। रोड पर कर सकते हैं आप, आप एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं तो रास्ता खोजना आसान है, लेकिन समुंदर में अगर आप दस किलोमीटर चले जाओ तो रास्ता खोजना मुश्किल है। क्यों?
हर तरफ पानी पानी।
पूरा खुला खुला है कुछ पता चलता पूरा खुला खुला है।
वहाँ पानी पानी है, खुला खुला है, और रोड पर क्या है,
रोड पे है लेफ्ट लेफ्ट राइट सब दिखता है हमें।
क्या दिखता है?
डायरेक्शन।
अगर मान लो रोड पे ढेर सारे घर हैं और सब घर एक जैसे हैं और सब घर में एक ही नंबर है, सब घर का पेंट एक जैसा है,
मुझे दिक्कत हुई थी जब मैं स्टार्टिंग में इंडोनेशिया में थी, दूसरे के घर में खो गई थी।
पागल जाएंगे, पागल हो जाएंगे आप। अगर आपके आसपास सबकी शक्ल एक जैसी हो, किसको पहचानेंगे आप? मेमोरी बनती ही है बदलाव की। समंदर में आप दस किलोमीटर चले जाओ, पचास किलोमीटर चले जाओ, सब जगह खाली हवा और पानी, हवा और पानी, हवा और पानी, पता ही नहीं चलता हम बाएं जा रहे हैं कि दाएं जा रहे हैं। यही होता है हवाई जहाज़ के साथ। ऊपर चले जाओ, शुरू शुरू में लोगों को सही डायरेक्शन में जाने के लिए कंपास दिया जाता था, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट बताने के लिए।
अगर बल्कि आपने बताया था, अगर प्लेन ऐसे जा रही है और ज़रा थोड़ा सा नीचे हो गई, कम से कम 200-300 किलोमीटर दूर कहीं जा करके पहुंचते थे।
चेंजलेस होना बहुत इंपॉर्टेंट है चेंज को एक्सपीरियंस करने के लिए। लेकिन जब भी हम चेंज को एक्सपीरियंस करते हैं तो हमको लगता है नहीं यार, हमको वही वाला चाहिए जो हमारे मन में अच्छा वाला चल रहा है। ये कह रहे हैं तुम किसी भी टाइप की चीज़ को चाहोगे वो गलत चीज़ चाह रहे हो, तुम्हें क्या चाहना चाहिए? चेंजलेस, वहाँ तुम्हें पहुँचना चाहिए। क्योंकि दुनिया तुम्हें क्यों दिखाई दे रही है? क्योंकि तुम्हारे अंदर में एक चेंजलेस एलिमेंट है। फिर वो आदमी कहता है before waking up I was unconscious. आप ये क्या बात कर रहे हैं? जगता हूँ तो मुझे दुनिया दिखाई देती है, लेकिन जगने से पहले मैं तो बेहोश था, अनकॉन्शियस था। इन व्हाट सेंस? किस रूप में अनकॉन्शियस थे तुम, बेहोश थे? हैविंग फॉरगॉटन और नॉट हैविंग एक्सपीरियंस्ड। ये मुश्किल है यार तुम लोगों की बुक। जब तुम सोते हो तो तुम दुनिया को एक्सपीरियंस नहीं कर रहे हो या दुनिया को भूल गए हो? Don't you experience even when unconscious? क्या जब तुम सो रहे होते हो और बेहोश होते हो तब भी कुछ न कुछ तो एक्सपीरियंस करते हो? Can you exist without knowing? क्या तुम एग्जिस्ट करोगे बिना कुछ जाने हुए? देखिए पता है क्या कर रहे हैं रमन, अरे निसर्गदत्त, वो हर एक सेंटेंस के ज़रिए हमारे सेल्फ का जो प्योर फॉर्म है उसकी तरफ धक्का मार रहे हैं। कह रहे हैं can you exist without knowing. हम हर चीज़ जानते हैं, देखते हैं, जानते हैं, सोचते हैं, उसी को हम बोल रहे हैं लाइफ।
Can you exist without knowing a lapse in memory? Is it a proof of non existence? मान लीजिए आप कोई चीज़ नहीं देख पाए, आप सोए और जगे और बीच का एक घंटे का मेमोरी नहीं बना। आप सोए और जगे, बीच का एक घंटे का मेमोरी नहीं बना, तो क्या इसका मतलब यह है कि दुनिया नहीं है? क्या जिस चीज़ की मेमोरी नहीं बनी वो चीज़ नहीं है? Is it a proof of non existence and can you validly talk about your own non existence as an actual experience? कह रहे हैं जब आप सोते हो और अपने आप को बेहोश पाते हो तो क्या कह सकते हो कि तुम नहीं हो? हम देखो, आज आपकी मम्मी सरिता इस दुनिया में नहीं है, नहीं है ना? कैसे पता? क्या ये नहीं हो सकता कि वो हैं लेकिन हम उनको एक्सपीरियंस नहीं कर रहे हैं? ये कह रहे हैं जो चीज़ हम एक्सपीरियंस नहीं कर पा रहे हैं उसको हम क्यों मान लेते हैं कि वो है ही नहीं? हम जब सोते हैं और बेहोश हैं तो हम दुनिया को एक्सपीरियंस नहीं करते, या हम किसी भी चीज़ को एक्सपीरियंस नहीं करते। जब हम एक्सपीरियंस नहीं करते तो क्या वो चीज़ होती नहीं है? Can you cannot even say that your mind did not exist. Did you not wake up on being called? बल्कि कहते हैं तुम ये भी नहीं कह सकते कि तुम्हारा मन नहीं था, तुम्हारा मन एग्जिस्ट नहीं करता था, तुम्हारा मन था, क्योंकि जब तुमको पुकारा गया आशीष आशीष आशीष, तुम उठ गए। अगर तुम बेहोश थे, तुम थे ही नहीं। हम बोलते हैं ना, जब हम बेहोश थे तो दुनिया हमको दिखी नहीं, जब तुम बेहोश थे तो तुमको जब पुकारा गया तो कहाँ से तुमने रिस्पॉन्ड किया? And on waking up was it not a sense of I am that came first? यहाँ पर उनका प्रैक्टिस आता है, स्पिरिचुअल प्रैक्टिस आता है। RAMANA MAHARISHI का प्रैक्टिस था हु एम आई, मैं कौन हूँ। इनका प्रैक्टिस था I am that, I am, मैं इस समय क्या हूँ। कह रहे हैं जब आप सुबह सुबह उठते हो या सो के उठते हो तो सबसे पहला एक्सपीरियंस कौन सा आता है? शरीर होने का नहीं आता, सबसे पहला एक्सपीरियंस होता है मैं होने का। जब RAMANA की डेथ हुई थी, फिजिकल बॉडी से वो अलग हो गए थे, तो बॉडी तो रुक गई थी, लेकिन उनका अपना होना, I am experience जिंदा था। वो अभी हमको बॉडी में होता रहता है। उसी को पकड़ने के लिए कहते हैं निसर्गदत्त।
And on waking up, was it not the sense of I am that came first? Some seed consciousness must be existing even during sleep or soon. एक पॉइंट समझिए, अगर आप पूछते हैं ना, वैभव बोलते हैं कि सपना तो हमने ऐसे देख लिया, सपने का भी गहरा मतलब होता है, लेकिन वो तब समझ में आएगा जब आप जगते समय अपने विचारों के साथ में बह न जाएं। कह रहे हैं, सुनिए ये, ये लाइन को सुन लीजिए तो फिर आज का मोटे मोटे में समझ में आ जाएगा। Some seed consciousness must be existing even during sleep. कोई न कोई बीज रूपी चेतना आप सोते हैं तब भी एग्जिस्ट करती है। हम सो गए, एकदम गहरी नींद में सोए, आज मैं सोया हुआ था, सुबह ये बाथरूम में से बाहर गए, इन्होंने बहुत प्यार से बहुत धीरे से दरवाज़ा खोला, वहाँ का बाहर का बेडरूम का, मैं तभी उठ गया। उसके बाद ये गए बाथरूम में, दूसरा दरवाज़ा खोल के फिर वापस आए बहुत ही प्यार से, लेकिन मैं उठ गया था। वो ज़रा सी हल्की सी आवाज़ भी आई तो उसने किसको टच किया? अगर मैं सो रहा था और बेहोश था तो
आपकी कॉन्शियसनेस को।
मेरे पास एक सीड कॉन्शियसनेस रही। मैं उसको नहीं कह सकता कि पूरी कॉन्शियस था, पूरी तरह से कॉन्शियस नहीं था, मुझे ये नहीं पता था कि क्यों आए हैं, लेकिन वो हल्की सी आवाज़ ने किसको टच किया? सीड कॉन्शियसनेस को। On waking up the experience runs I am. जब आप सबसे सुबह सुबह उठते हो या किसी भी टाइम उठते हो तो सबसे पहला एक्सपीरियंस होता है I am, मतलब मैं हूँ। उसके बाद होता है द बॉडी. ये पॉइंट को अगर हम पकड़ पाएँ, मैं और उसके बाद ये बॉडी, तो मैं जब बॉडी से अलग होगी तो हम उसके साथ चले जाएंगे, क्योंकि वो हमारी कॉन्शियसनेस है, वो ही हम हैं। हम ये बॉडी नहीं है, इस बॉडी में आकर फैलते हैं। तो कोई आदमी अपने घर में जाता है, एकदम घर साफ सुथरा है या होटल का कमरा है, जाएगा अपना बैग वहाँ रखेगा, कपड़ा वहाँ फेंक देगा, अटैची खोलेगा, शर्ट वर्ट सब फैला देगा। जब तक वो घर में रहता है सब कुछ फैला रहता है, फिर पैक करके वो चला जाता है, फिर वो कमरा किसी और का हो जाता है। ये बॉडी भी ऐसी है।
मुझे लगता है कि उस टाइम आप उठने वाले होंगे इसीलिए आप उठे। अगर वहीं मैं सुबह सुबह पाँच छः बजे आता और ये सब करता, बहुत धीरे ही आता या थोड़ी ही
हाँ बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, उठने वाला होऊंगा, लेकिन जब मैं उठने वाला हूँ और मैं उठ भी रहा हूँ तो किसकी वजह से? सीड कॉन्शियसनेस की वजह से। और जब हम सो रहे होते हैं, सोने जा रहे होते हैं, जब नींद आ रही होती है, तब भी हमारी सीड कॉन्शियसनेस के पास हम जा रहे हैं।
ये इसी क्वेश्चन को पूरा करके फिर ख़त्म करेंगे। It may appear to arise in succession, but in fact it is all simultaneous, a single idea of having a body in the world. Can there be a sense of I am without being somebody or other? जब हम सोकर उठते हैं तो सबसे पहले आता है मैं का एक्सपीरियंस, फिर इस बॉडी का एक्सपीरियंस। ये बहुत फास्ट होता है, ये रुक रुक के नहीं होता। It is simultaneously a single idea of having a body in the world. ये एक आइडिया है, एक सिंगल आइडिया कि मैं इस दुनिया में बॉडी के रूप में हूँ। Can there be a sense of I am without being somebody or other? अब ये आपको एक ध्यान के लिए एक क्वेश्चन छोड़ते हैं, क्या ऐसा हो सकता है एक सेंस ऑफ I am, मैं हूँ लेकिन उसमें मैं बॉडी नहीं हूँ या कोई और नहीं हूँ, मैं खाली हूँ। ये मतलब आपको ये बोल रहे हैं कि आप बैठ जाइए आराम से और अपने होने का एक्सपीरियंस करिए, अपनी उंगली को, अपने हाथ को, अपने पैर को। वो तो है बॉडी ही, लेकिन उस बॉडी में फैला हुआ कॉन्शियसनेस है वो आप। ये कल हम लोग चाहे अभी कर लेते हैं, दो मिनट करते हैं, अपने सांस को एक्सपीरियंस करते हुए अपने राइट हैंड को एक्सपीरियंस करिए। राइट हैंड के एक उंगली को, अंगूठे को आप चाहें तो उसको हिला भी सकते हैं, लेकिन नहीं हिलाएंगे तो अपने ज़्यादा मज़ा आएगा। अच्छा, पूरे के पूरे हाथ को, मतलब पंजे को, पांचों उंगलियों को और हाथ को, सांस पे ध्यान जाती है। ये जो भी हम एक्सपीरियंस कर पा रहे हैं विचारों के साथ या विचारों के बैकग्राउंड में या शरीर के रूप में, वो सेंस ऑफ I am है। शरीर में हमारी कॉन्शियसनेस फैली हुई है। ये नॉर्मली कंज्यूम्ड होती है थॉट्स में।
और थॉट से भी आगे बढ़ के इमोशंस में चली जाती है। लेकिन उसको वापस लाकर बॉडी में जब महसूस करें तो उसी को बोलते हैं, क्या ऐसा पॉसिबल है कि हम बॉडी में न रहकर या कोई और चीज़ न रहकर I am का स्टेट, अपना स्टेट, अपना एक्सपीरियंस, अपने को जानने का, ऐसा भी हो सकता है क्या? Can there be a sense of I am without being somebody or other? तो ये दो क्वेश्चंस थे कि दुनिया कैसे आई, तो एक चेंजलेस बैकग्राउंड के सामने दुनिया महसूस हो रही है, दुनिया आई वाई नहीं है।
ये आवाज़ें भी तो काफ़ी शोर कर रही है कान में।
हाँ, कान में जो आवाज़ आ रही है वो भी इसी दुनिया का एक्सपीरियंस है। और आवाज़ भी इसलिए सुनाई दे रही है कान में क्योंकि बैकग्राउंड में साइलेंस है। बिना साइलेंस के बैकग्राउंड के आवाज़ नहीं सुनाई देती। ये आवाज़ भी जो कान में अभी सुनाई दे रही है वो तब कम हो जाती है जब दिन में आवाज़ चलती रहती है। कॉन्ट्रास्ट में वो आवाज़ जब ज़्यादा हो जाती है तो ये आवाज़ नहीं सुनाई देती। ऐसे ही ये आवाज़ के भी पीछे एक साइलेंस है, चेंजलेस साइलेंस, उसकी वजह से ये सुनाई देती है। अगर आप इसके साथ भी रह सकें, आवाज़ के साथ भी कंफर्टेबली, तो भी I am state में चले जाएंगे आप, मैं हूँ स्टेट में। ये थोड़ी मुश्किल बुक है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा आप लोगों के साथ धीरे धीरे कंप्लीट करने की। ये पूरा का पूरा प्रैक्टिकल meditation है निसर्गदत्त का, एक मॉडर्न स्पिरिचुअल क्लासिक है ये भगवत गीता, लेकिन प्रैक्टिकल भगवत गीता है ये। अगर आप सब मेरे साथ रहेंगे तो इसको कवर कर पाऊँगा मैं, अगर आप इंटरेस्टेड होंगे तो।